Hello everyone, welcome to StudyIQ. So आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे haryana current affairs November महीने के 2023 और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. तो बढ़ते हैं जी आगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ चाहते हैं या अन्य कोई भी मैं लेक्चर बनाता हूं तो आपको सारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलते रहेंगे। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मेरे से पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। और अगर आप Haryana PCS की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा एक बैच स्टार्ट होने वाला है 5 जनवरी को सुबह 8 बजे। अगर आप इसमें एडमिशन लेते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट अभी देखने को मिलेगा, क्योंकि न्यू ईयर सेल चल रही है। वीआईपी लाइव कूपन कोड लगा के आप अपना डिस्काउंट ले सकते हैं। और ये सेल जो है 2 जनवरी तक आपको वैलिड रहेगी। और अन्य स्टेट पीसीएस एग्जाम भी जो हैं, इन सभी कोर्सेज के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। नहीं तो StudyIQ ऐप और वेबसाइट के ऊपर जाके भी इन बैचेस को ले सकते हो। और ये हमारे Pre plus Mains Foundation Sampoorna batch 2 की बात हम कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं जी आज के करंट अफेयर्स। तो देखिए जी स्टेटमेंट देखेंगे क्या है, इनमें आपको बताना है कि स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट है। An e cycle made with the modern technology has been included in the Haryana pavilion at the international India International Trade Fair 2023, जो हुआ था प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में नवंबर 22 और 2023 को। ये बिल्कुल ऑप्शन सही है कि यहाँ पे ई साइकिल, इलेक्ट्रॉनिक साइकिल जो है मॉडर्न टेक्नोलॉजी द्वारा बनाया गया और ट्रेड फेयर में आया प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में और 22 नवंबर 2023 को। ये बिल्कुल पॉइंट आपका सही है। दूसरा पॉइंट कहता है राहुल सिंह जो हैं इस ई साइकिलिंग प्रोजेक्ट को Haryana में लेके आए, ये ऑप्शन आपका गलत है। इस प्रोजेक्ट को लेके कौन आए थे? विकास यादव। विकास यादव ये प्रोजेक्ट को जो है ई साइकिलिंग प्रोजेक्ट को लेके आए थे। ये जो ई, ये विकास यादव हैं ये प्रीवियसली जो हैं एम्प्लॉयड थे आपके टेस्ला कंपनी के अंतर्गत। टेस्ला कंपनी जो है ये टेस्ला कंपनी टोक्यो जापान में जो है ये आपके एम्प्लॉयड थे। और यहाँ पे जब जैसे ये इंडिया में वापस आते हैं पेंडेमिक के टाइम पे, तो ये अपना स्टार्टअप स्टार्ट करते हैं रेवाड़ी Haryana में। तो वहीं से ही ये ई साइकिलिंग प्रोजेक्ट के ऊपर बात करते हैं। जिस तरीके से मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट है तो ऐसे ही इन्होंने मेक इन Haryana प्रोजेक्ट को आगे लेके गए और पेंडेमिक के टाइम पे ई साइकिलिंग प्रोजेक्ट की बात इन्होंने करी। और ई साइकिलिंग प्रोजेक्ट जो है बड़े कॉस्ट इफेक्टिव हैं और यहाँ पे आपको सिर्फ जैसे आप तीन रुपये के अंतर्गत आप तीन रुपये के अंतर्गत 50 से 60 किलोमीटर की जो है डेस्टिनेशन आप कवर कर सकते हैं और खास करके रूरल एरियाज में, और 5 रुपये में आप कवर कर सकते हैं अर्बन एरियाज में। तो ये आपको पॉइंट याद रखना है, 50 से 60 किलोमीटर अर्बन एरियाज में 5 रुपये में और 3 रुपये में रूरल एरियाज में। और ये जो प्रोजेक्ट है इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी और पब्लिक हेल्थ के ऊपर भी बात करता है। तो ये पॉइंट क्या बना जी आपका, पहला ही सही है। तो option number 1 is the correct answer, only 1।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिश प्रोडक्शन इन Haryana के ऊपर आपको क्वेश्चन है, इन कथनों के ऊपर आपको विचार करना है। पहला पॉइंट कहते हैं <clears throat> जो in financial year Haryana has achieved a fish production of up to 1.62 lakh ton. ये बिल्कुल ऑप्शन आपका सही है कि 1.62 लाख टन की जो है यहाँ पे करंट फाइनेंशियल ईयर में देखने को आपको मिली ग्रोथ, फिश फिश प्रोडक्शन की ग्रोथ देखने को हमें मिली। Haryana में वर्ल्ड फिश डे जो सेलिब्रेट किया गया 21 नवंबर 2023 को किया गया। देखिए जी, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो ग्लोबल फिशरी कॉन्फ्रेंस है, ग्लोबल फिशरी कॉन्फ्रेंस, वो आपकी सेलिब्रेट करी गई, कंक्लूड करी गई अहमदाबाद में, अहमदाबाद में कंक्लूड करी गई, जिसमें टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन और स्टार्टअप को इन्हांस करने की बात करी गई, आंट्रप्रनोर सिस्टम, आंट्रप्रनोर सिस्टम जो इकोसिस्टम है फिशरी सेक्टर के अंतर्गत उसको बिल्डअप करने की बात करी गई। और मैं आपको बताना चाहूँगा हमारे इंडिया में लार्जेस्ट फिश प्रोडक्शन जो है आपको आंध्र प्रदेश में देखने को में मिलती है। आंध्र प्रदेश की एक फिश मार्केट है जो कि इंडिया की सबसे बड़ी फिश मार्केट है, जिसे हम कहते हैं king fishery market of Andhra Pradesh. Very important point, clear. और एक चीज आपको और बताना चाहूंगा कि यहां पे नवंबर इक्कीस, नवंबर 21 2023 को ग्लोबल जो है वर्ल्ड फिश डे आपका जो है अपॉर्चुनिटी, ये मतलब ये जो चीज़ है अहमदाबाद में कंक्लूड करी गई, नॉट इन Haryana. तो दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, पहला सही है दूसरा गलत है, स्टेटमेंट पहला ही आपका सही बनेगा। Option number one is the correct answer. Fish की बात करते हैं, फिश की प्रोडक्शन को, रेवोल्यूशन को ब्लू रेवोल्यूशन के नाम से जानते हैं। और फिश की बात करें तो इसकी स्टडी को इक्थियोलॉजी, ये आई है, ठीक है, इक्थियोलॉजी के नाम से जानते हैं। और इसके पालने को पीसी कल्चर के नाम से जाना जाता है, pisciculture. Option A is the correct answer. Haryana के अंतर्गत आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स मिले हैं 3000 पुराने ओल्ड टेम्पल के। ये कौन सी साइट के ऊपर आपको देखने को मिले? ये राखीगढ़ी साइट के ऊपर आपको देखने को मिलते हैं। 3000 साल पुराने ये जो हैं ओल्ड टेम्पल के रिमेन्स यहाँ पे देखने को मिले। राखीगढ़ी जो है आपकी सेकंड लार्जेस्ट सिटी है इंडस वैली सिविलाइजेशन की in the Indian region after the Dholavira. Dholavira के बाद जो है आपकी सेकंड लार्जेस्ट हिस्टोरिकल सिटी है। और इंडिया में वैसे अगर मैं बात करता हूँ सबसे बड़ी साइट तो अब तो जो है राखीगढ़ी ही है। राखीगढ़ी जो है ये आपको जो है ये मतलब डिस्कवर कब करी गई थी? 1963 एडी के अंतर्गत। ये जो है इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन का बहुत बड़ा हिस्सा है, बहुत बड़ा शहर है। और ये देखने को हमें मिलता है हमें हिसार डिस्ट्रिक्ट में, हिसार डिस्ट्रिक्ट Haryana में, जिसे हम कहते हैं घग्गर हकरा रिवर प्लेन के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे टाउनशिप जो है प्रॉपर तरीके से प्लान थी, मड ब्रिक्स भी होते थे, बर्न्ट ब्रिक्स भी होते थे और पुअर ड्रेनेज सिस्टम का पार्ट भी देखने को हमें मिलता था। लेकिन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि राखीगढ़ी में एक सिलेंड्रिकल सील, एक सिलेंड्रिकल सील जो है हमें देखने को मिली, जहां पे हड़प्पन करेक्टर जो है एक साइड पे देखने को मिलते हैं और एक एलिगेटर की जो शेप है दूसरे जगह के दूसरे फेस पे देखने को मिलती है। मतलब सील के एक कॉर्नर पे हड़प्पन सिविलाइजेशन के कैरेक्टर्स और एलिगेटर दूसरी साइड के ऊपर देखने को हमें मिलता है। Option number one is the right answer, the lost city of Rakhigarhi.
Next question, 36 level, 36 state level gemstones festival event हुआ, कौन सी यूनिवर्सिटी ने इसको होस्ट किया? तो इसको होस्ट किया कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी ने। Option number C is the correct answer. और इसमें चीफ गेस्ट इस इवेंट के कौन थे? That was Ustad Maman Khan. Ustad Maman Khan जो हैं इसके चीफ गेस्ट थे। और स्पेशल गेस्ट कौन थे? जय, जयदीप अहलावत। जयदीप अहलावत ये स्पेशल गेस्ट थे। इस महाकुंभ में जो है तीन हजार से ज़्यादा, तीन हजार जा-, तीन हजार से ज़्यादा जो हैं आपके आर्टिस्ट आए हैं 71 इंस्टीट्यूशन से, जो 6 स्टेजेस के अंतर्गत परफॉर्म करेंगे। और यहाँ पे हरियाणवी एंशिएंट कल्चर को शोकेस किया जाएगा। Option number C is the right answer, Kurukshetra university. Krishna Ayurvedic college and hospital Haryana का नया नाम क्या रखा गया है? तो वो रखा गया है Ayurveda study and research institute. Option B is the correct one, option B. अ, जो है Haryana के अंतर्गत कौन सा जिला ऐसा है जहां पे हाइड्रोपोनिक्स फीडर प्लांट जो है आपका उद्घाटन किया गया, वहां पे इनॉग्रेट किया गया? तो वो है जी आपका that is नूह। नूह एक जगह है, डिस्ट्रिक्ट है, जिला है Haryana के अंतर्गत, और यहाँ पे ये जो ये जगह है ये पानीपत डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत देखने को हमें मिलती है, जहां पे आपकी वेजिटेबल प्रोडक्शन देखने को हमें बहुत ज़्यादा मिलेगी। और इसकी जो कंस्ट्रक्शन है ये आपकी कंप्लीट हो जाएगी, कंप्लीट हो गई है दिसंबर 2022 के अंतर्गत। और यहाँ पे जो है फर्स्ट क्रॉप ऑफ टोमेटो, उसकी सेलिंग और बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे देखने को आपको मिले। बस इतना याद रखना, हाइड्रोपोनिक्स जो, जो जड़ें, जो प्लांट्स पानी के अंदर रहते हैं हाइड्रोपोनिक्स उसे कहते हैं। रूट्स की प्रेजेंस जरूरत नहीं होती, उनको हाइड्रोपोनिक्स कहा जाता है। तो ये hydroponics feeder plant Nuh Panipat district Haryana में देखने को मिला। How many new work station जो है यहाँ पे लॉन्च किए गए सो डैट साइबर सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन किया जाए, ये director general of Haryana police ने इनॉग्रेट किया है। कितने नए वर्क स्टेशन? उन्होंने 30 नए वर्क स्टेशन जो हैं ये आपके इनॉग्रेट किए हैं। और डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस कौन है यहाँ पे? That was Shatrujeet Kapoor. Shatrujeet Kapoor, option C is the right one. कितने मेडल्स Haryana प्लेयर्स ने जीते जो अभी पैरा एशियन गेम्स 2023 की हुई हैं उसमें? तो उन्होंने टोटल 33 मेडल जीते, जिसमें 10 गोल्ड थे, 6 सिल्वर थे और 17 ब्रॉन्ज देखने को हमें मिलते हैं। सा-, 17 प्लेयर ने जो है इंडिविजुअल कैटेगरी में, यानी कि एक एक पर्सन ने एक एक जीता है, और 16 ने 16 जो मेडल हैं आपके वो टीम वर्क से आए हैं, तो टोटल बन गए आपके 33। और Haryana के जो प्लेयर्स हैं, 4 प्लेयर्स, जिसमें, अ, नीरज चोपड़ा, ठीक है, पलक गुलिया और जो है पेयर ऑफ मनु भक्कर, मनु भक्कर और रिदम सांगवान, इन्होंने जो है, जो है गोल्ड मेडल जीता है इंडिया, जो है Haryana की साइड से, आई मीन इंडिया में Haryana की साइड से। तो this is very important point, clear. Option number A is the correct answer, 33।
कौन सी पॉलिसी Haryana गवर्नमेंट ने अपनाई है सो that ये स्पोर्ट्स टूरिज्म को जो है प्रमोट करेंगे, इनकरेज करेंगे स्टेट के अंतर्गत? तो इन्होंने एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी अपनाई है। Option number B is the correct answer. हवाई गेम पॉलिसी जिसे स्पोर्ट्स टूरिज्म को इनकरेज किया जाएगा, ये जो डिप्टी सीएम हैं दुष्यंत चौटाला जी, उन्होंने सिटीजन और एविएशन डिपार्टमेंट के बहुत सारे प्रोजेक्ट को रिव्यू किया और ये एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी लेके आए हैं। Option number B is the right one, option number B. और यहाँ पे इसमें कवरेज किया जाएगा aerobatics, aero modelling, amateur build and experimental aircraft, hang gliding, ये सारे तो हमारे सामने पिक्चर्स नजर आ रही होंगी, sky diving, paramotoring, vintage aircraft, ये सारी चीज़ें करी जाएंगी। और इससे ट्रैवल तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, टूरिज्म बढ़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर, एम्प्लॉयमेंट और हिली रीजन में खास करके इन चीज़ों का जो है टूरिज्म का जो आपको चीज़ें देखने को आपको मिलेंगी। सो ऑप्शन इसमें क्या बनने वाला है, that is B is the right one. कौन से जिले Haryana के अंतर्गत इंडिया का पहला संस्कृत यूनिवर्सिटी, स्टेट की पहली संस्कृत यूनिवर्सिटी जो है आपकी स्टार्ट करी गई? So this is in the Panchkula. Haryana state के अंतर्गत पंचकुला में पहली संस्कृत यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश करने की बात करी गई है, सो that Sanskrit language को जो है हम एक्सपैंड कर सकें, प्रमोट कर सकें। ऑप्शन डी। कितने kilometre long leopard conservation corridor बनाने की बात करी है Haryana स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत, जहां पे अरावली फुट फॉरेस्ट ब्लॉक देखने को हमें मिलता है। अरावली फॉरेस्ट ब्लॉक के अंतर्गत लिपर्ड कंजर्वेशन कॉरिडोर बनाने की बात करी गई। ये कितने किलोमीटर का होगा? ये होगा 15 किलोमीटर का। Option number A is the correct answer, option number A. अच्छा, एक चीज मैं आपको बता दूं, अच्छा कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ क्लाउडेड लिपर्ड नेशनल पार्क आपका कहां पे है, ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे, क्लाउडेड लिपर्ड नेशनल पार्क। चलिए जी आगे बात करते हैं। जो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है Haryana का जहां पे student facility transport transportation security plan जो है इनिशिएट किया गया है। यहां पे ये प्लान जो इनिशिएट किया गया है करनाल डिस्ट्रिक्ट में, Haryana में। Option number C is the right answer. अभी प्लान जो है फर्स्ट फेज में लॉन्च हुआ है। जो चीफ मिनिस्टर हैं मनमोहन लाल मनोहर मनोहर लाल खट्टर जी, इन्होंने ये प्लान जो है रत्नागढ़ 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 विलेज जो करनाल के अंतर्गत है वहां पे इस प्लान को इंप्लीमेंट, इसको लॉन्च करने की बात करी गई है और ये अभी पहला फेज आपका एप्लीकेबल होगा। Option number C is the right answer. कौन सा इंस्टीट्यूट है यहाँ पे जिन्होंने सल्फर वेस्ट इंप्रूवमेंट टेक्निक जो है यहाँ पे इनॉग्रेट करी है और इसको लॉन्च किया है? तो वो है जी आपका central soil and salinity research institute. Option number B is the correct answer, option number B. और ये रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? करनाल के अंतर्गत, जहां पे आपका advance sulphur based soil improvement technique जो है छः सालों बाद इसकी रिसर्च वगैरह देखने को आपको मिलेगी कि आपको देखने को मिलेगा कि हाँ सॉइल के अंतर्गत कितनी सैलिनिटी और क्या सल्फर, ये सब चीज़ें देखने को आपको मिलेंगी। Option number B is the right one.
Recently Haryana के अनीश बनवाल, बनवाला ने सिक्योर किया है quota that is for the Paris Olympics 2024 में, 24 के लिए। तो कौन सी खेल के अंतर्गत इन्होंने अपने आप को यहाँ पे सेट किया है? तो that is in the shooting category. Option number one is the correct answer. ये कॉमनवेल्थ के अंतर्गत जो है गोल्ड मेडलिस्ट हैं और इन्होंने ट्वेल्थ कोटा जो है हासिल किया है पेरिस ओलंपिक्स के अंतर्गत। This is very important, 2024 में होगा। Option A is the right answer, shooting is the right one. Recently Haryana, Haryana education department ने रिसेंटली जो है Haryana एजुकेशन डिपार्टमेंट की अगर हम बात करें तो उन्होंने एक पोर्टल जो है आपका लॉन्च किया है और इस पोर्टल के अंतर्गत वो रिकॉर्ड करेंगे चिल्ड्रंस की अटेंडेंस को, ऑफिशियल स्कूल के, अ, जो टीचर्स हैं उनकी अटेंडेंस को, और इस पोर्टल का नाम क्या है और इस पोर्टल का <clears throat> जो नाम है वो क्या है यहाँ पे, तो that portal is called आपका M I S portal, option number A. So this is management information system portal, जिसमें आप डेली अटेंडेंस करेंगे ऑफिशियल स्कूल्स की, टीचर्स की अटेंडेंस देखने को मिलेगी। यहाँ पे मॉड्यूल बनेगा सो that बच्चों को और टीचर्स को, अ, जो है पढ़ाई के साथ जो है कनेक्ट करने की यहाँ पे बात करी गई है और यहाँ पे टीचर्स को रिस्पॉन्सिबल बनाने की बात करी गई है कि वो यहाँ पे आके जो है हर दिन स्टूडेंट्स की अटेंडेंस लें और स्टूडेंट्स ऑब्वियसली बात है यार, देखो दोनों चीज़ें होंगी तभी चीज़ आगे बढ़ेगी, तभी एजुकेशन आगे बढ़ेगी। तो ये M I S portal that is management information portal launch किया गया है यहाँ पे। Option number one is the correct answer. कौन से शहर Haryana के जहां पे चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल जी ने हॉट एयर बैलून सफारी जो है लॉन्च करी है? सो ये लॉन्च करी है पिंजौर में। Option number B is the correct answer. Option number B, Pinjore जो है पंचकुला डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत एक शहर है Haryana में। Option number B is the right one. Rural development and panchayat department of Haryana ने अनाउंस किया है एक इंडेक्स बनाने का, जहां पे ओवरऑल डेवलपमेंट होगी रूरल एरियाज की, गांव वाले एरियाज की। इस इंडेक्स का क्या नाम है? तो इस इंडेक्स का नाम है panchayat development index. Option number one is the correct answer. जहां पे हम रूरल एरियाज की ओवरऑल डेवलपमेंट की बात करेंगे, जहां पे आपके सोशल एंड इकोनॉमिक पैरामीटर्स को देखा जाएगा, डेवलपमेंट स्टेटस को देखा जाएगा और भी बहुत सारे फैक्टर्स को इनके यहाँ पे काउंट किया जाएगा। Option number one is the correct answer. Option number one. यहाँ पे इंडेक्स में ये पावर्टी फ्री विलेजेस की, हेल्थ हेल्दी विलेजेस की, child friendly village, water sufficient है या नहीं है, ग्रीन विलेज है या नहीं है, यहाँ पे इन्वायरमेंट चीज़ें ठीक है या नहीं है, सेल्फ सफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर है या नहीं है, सोशली सिक्योर्ड है या नहीं है, गुड गवर्नेंस, विमेन फ्रेंडली, ये सारे फैक्टर्स जो हैं यहाँ पे किए जाएंगे, that is in the panchayat development index के अंतर्गत। कितनी विमेन जजेस जो हैं करंटली प्रेजेंट है पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के अंतर्गत? सो वो हैं twelve. Option number C is the right answer. Option number C. अभी मैं आपको चीज बताना चाहूंगा कि जस्टिस रितु भारी, रितु भारी, रितु भारी, ठीक है, और इन्होंने take caretaker chief justice of Punjab and Haryana court जो है इनको अपॉइंट किया गया था। पहली बार दो विमेन जज जो हैंडल कर रही हैं चीफ जस्टिस की पोस्ट को हैंडल कर रही हैं और करंटली जो हैं छप्पन जजेस आपको देखने को मिलते हैं हाई कोर्ट के अंतर्गत, जिसमें आपके बारह जो हैं विमेन देखने को हमें मिलती हैं। तो ऑप्शन इसमें क्या बनेगा? C is the right answer, option number C.
In the restructuring of the Haryana businessman welfare board कितने वाइस चेयरमैन जो है यहाँ पे अपॉइंट किए गए? तो so that businessman welfare board में ऑब्वियसली बात है चीज़ें अच्छी होंगी और प्रॉपर तरीके से जो है आपकी एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी होगी। यहाँ पे यहाँ पे दो वाइस चेयरमैन अपॉइंट करने की बात करी गई है, जिसमें देखो वाइस चेयरमैन तो दो हैं, एक चेयरपर्सन देखने को आपको मिलेगा, आठ जो हैं आपको एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी जो हैं यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो option number B is the right answer, option number B. Haryana का कौन सा ऐसा जिला है जहां पे स्टेट लेवल प्रोग्राम जो हैं आपके आठवें आयुर्वेदा डे के देखने को मिलेंगे? Haryana का कौन सा जिला है जहां पे एट्थ आयुर्वेदा डे जो है देखने को मिलेगा? So this is in the Panchkula. Option number B is the correct answer. ये इवेंट जो है सेलिब्रेट किया गया under the title Ayurveda for health. Ayurveda for health जो है इस टाइटल के अंतर्गत इस प्रोग्राम को सेलिब्रेट किया गया। यूनियन आयुष मिनिस्टर सर्बानंदा सोनोवाल जी जो हैं इसके चीफ मिनिस्टर थे। Minister of state AYUSH doctor Munjpara Mahendra भाई जो हैं स्पेशल गेस्ट देखने को में मिले थे। और Haryana के health and AYUSH minister Anil Anil Vij जो है यहाँ पे प्रेजेंट थे। और Haryana के जो असेंबली स्पीकर हैं ज्ञानचंद गुप्ता और बहुत सारे डिग्नेटरी यहाँ पे अवेलेबल थे। Option number B is the right answer. कौन सा डैम बैरेज बनाने की बात करी गई है यहाँ पे, जहां पे पहला घाट बनाया जाएगा, ठीक है, पहला पियर घाट बनाया जाएगा Haryana के अंतर्गत। So that is in the Hathni Kund dam. Option number one is the correct answer. और ये कहां पे है? यमुना रिवर के ऊपर और यमुना नगर डिस्ट्रिक्ट ऑफ Haryana में देखने को में मिलता है। और ये कंस्ट्रक्ट किया गया था, स्टार्ट किया हुआ था अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे में और इसको जो है अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे से लेके जून 1999 तक जो है इसको इरिगेशन सिंचाई के लिए यूज किया गया है। तो ऑप्शन नंबर क्या बनेगा जी? A, Hathni Kund Kund Hathni Kund dam is the correct one, option number one. Haryana ने एक कैंपेन लॉन्च करी है जहां पे हंड्रेड परसेंट लिटरेसी की बात करी गई है। इस कैंपेन का जो नाम है वो क्या है? So that is the joy project. Option number D is the correct answer. जहां पे हम हंड्रेड परसेंट लिटरेसी जो है ले लेंगे। ये कैंपेन जो है पार्ट है that is in that is the part of the Ullas Nav Bharat literacy programme. Ullas Nav Bharat literacy programme का एक पार्ट है। Option number D is the right one. Recently Haryana ने बहुत सारे अर्थक्वेक से शॉक एक्सपीरियंस किए। Haryana के कितने जिले ऐसे हैं जो कि अर्थक्वेक सेंसिटिव जोन में आते हैं? अर्थक्वेक सेंसिटिव जोन में जो है सोलह सोलह जिले ऐसे हैं जो कि अर्थक्वेक सेंसिटिव हैं और खास करके जोन दो, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ के अंतर्गत देखने को हमें मिलते हैं, जहां पे लेवल जो है धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है। Option number C is the correct answer. सोलह जिले हैं जहां पे अर्थक्वेक देखने को हमें मिलता है। Haryana का कौन सा शहर है जहां पे कंट्री का पहला evidence based millet clinic inaugurate जो है आपका किया गया? So that is in the Chandigarh. देखो Chandigarh is the common capital of the Punjab and Haryana, तो ये ध्यान रखना है। कंट्री का पहला एविडेंस बेस्ड मिलेट क्लिनिक जो है यहाँ पे खास करके जो है government medical college and hospital sector 32 Chandigarh के अंतर्गत जो है इसको इनॉग्रेट किया गया by the governor of Haryana Banwari Lal ji, इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया। Option number C is the right one.
Haryana की कौन सी यूनिवर्सिटी है जो कि एग्री बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया? Haryana की किस यूनिवर्सिटी में? That is the Chaudhary Charan Singh Haryana agriculture university. Option number B is the correct answer. ये सेंटर जो है एम करता है कि एग्रीप्रेन्योर्स, एग्रीप्रेन्योर मतलब एग्रीकल्चर के अंतर्गत जो आप एंटरप्रेन्योरशिप करते हैं अमंग the farmers, students, इनको इनकरेज करने की यहाँ पे बात करी गई है। यहाँ पे सेंटर जो है इसके ऊपर खर्च करेगा, 28 करोड़ रुपए खर्च करेगा। ग्रीन बिल्डिंग कॉन्सेप्ट है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली कॉन्सेप्ट है और इस फंड के अंतर्गत यहाँ पे जो फंड आएगा इसकी कंस्ट्रक्शन जो सेंट्रल गवर्नमेंट करवाएगी तो इसका फंड जो आएगा वो नाबार्ड से आएगा और स्टेट गवर्नमेंट जो है इसको प्रोवाइड करेंगी। नाबार्ड जो एग्रीकल्चर के लिए मेन एपेक्स बैंक है, तो option number B is the right one. कौन सी स्कीम है यहाँ पे पेंशन मिलेगी एल्डरली पीपल को, जो बड़े लोग हैं उनको, and who refuse to take pension in Haryana be linked, जिन्होंने Haryana में पेंशन लेना बंद कर दिया था और बड़े लोग हैं, एज में बड़े लोग हैं, तो किस स्कीम के अंतर्गत उनको जो है ये पेंशन मिलेगी? तो वो है जी आपका senior citizen service Ashram scheme. Option number one is the right answer. यहाँ पे ओल्ड एज, ओल्ड एज पेंशन जो है यहाँ पे पहले एक्चुअली इनकी पेंशन जो है सत्ताईस सौ पचास रुपये थी, अब इसको इंक्रीज कर दिया गया है, तीन हज़ार रुपये आपकी पेंशन यहाँ पे कर दी गई है। स्टेट गवर्नमेंट ने यहाँ पे ये पेंशन इंक्रीज करने की जो बात करी है एक जनवरी 2024 से जो है इसको इंक्रीज कर दिया जाएगा। और यहाँ पे senior citizen Ashram service scheme, senior citizen service Ashram scheme के अंतर्गत ये इंट्रोड्यूस किया था सीएम ने, that is CM Khattar ji ने इंट्रोड्यूस किया था, जहां पे ऐसे लोग जो 80 साल से ऊपर हैं और अकेले रहते हैं और उन्होंने कभी भी पेंशन नहीं ली तो उनको पेंशन दी जाएगी Haryana में। Option A is the right one. In Haryana daughters of family with annual income of how many lakhs will be given free education. मतलब अगर आपकी पॉपुलेशन जो है कितनी, I mean आपकी एनुअल इनकम जो है वो कितनी है, तो यहाँ पे आपको हर फैमिली की डॉटर्स को, लड़कियों को जो है फ्री एजुकेशन दिया जाएगा। तो वो है जी आपका 1.80 लाख। अगर किसी फैमिली इनकम जो है 1.8 लाख आती है, उससे कम है, तो आपको फ्री एजुकेशन मिलेगा, खास करके उस फैमिली की डॉटर्स को। और ये अनाउंसमेंट जो है सभी जगह के ऊपर एप्लीकेबल होगी, चाहे वो प्राइवेट है चाहे गवर्नमेंट कॉलेज है, जहाँ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट जो है इस चीज़ की फीस को पूरा बियर करेगी। Option number B is the correct answer. कोई पर्सन जो है, कोई बच्चा जो है प्राइवेट पढ़ना चाहता है, गवर्नमेंट पढ़ना चाहता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है ये सारी फीस जो है हरियाणा गवर्नमेंट बियर करेगी। Option number B is the right one. Recently कौन सी म्यूनसिपैलिटी है Haryana के अंतर्गत जहां पे उसको स्टेटस मिला म्यूनसिपल काउंसिल का? तो वो मिला जी आपका समालखा। समालखा को जो है म्यूनसिपल काउंसिल, काउंसिल की बात यहां पे करी गई। Option A is the correct answer, option number A. Haryana government ने इंक्रीज किया है फाइनेंशियल असिस्टेंस कैंसर पेशेंट्स के लिए, वो कितनी करी है? तो वो करी है तीन हजार रुपये। ऑप्शन नंबर क्या बनेगा जी आपका? D is the correct answer. तीन हजार रुपये जो है पर मंथ आपको मिलेंगे और ये तीन स्टेजेस के अंतर्गत जो है ये मतलब उनको मिलेंगे जो स्टेज थ्री स्टेज थ्री और स्टेज फोर के कैंसर पेशेंट्स हैं और जिन सो that इनके ऊपर फाइनेंशियल बर्डन जो है वो कम किया जा सके। कैंसर स्टेज थ्री और फोर वाले लोगों को तीन हज़ार रुपया पर मंथ जो है आपको मिलेगा। Option D is the right one. Mayank जो एक प्रॉमिसिंग स्टूडेंट है और इन्होंने एक करोड़ रुपया जीता केबीसी जूनियर के अंतर्गत, और ये कौन से डिस्ट्रिक्ट ऑफ Haryana से बिलोंग करते हैं? तो ये महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। Option number one is the correct answer. KBC junior में इन्होंने एक करोड़ रुपया जीता है, Mahendragarh. In order to improve cleanliness ranking in Haryana, मतलब Haryana के अंदर सफाई को इंप्रूव करने के लिए क्लीनिंग एम्प्लॉयज ने एनुअल इंसेंटिव मांगा है, मतलब उनको दिया जाएगा। कितना एनुअल इंसेंटिव दिया जाएगा? तो वो है बारह हज़ार, नॉट बारह सौ, बारह हज़ार रुपये एनुअल दिया जाएगा, ये याद रखना है। और जो है अगर आपको पच्चीस परसेंट जो है आपको और सफाई इंक्रीज करवानी है, I mean cleanliness ranking को पच्चीस परसेंट जो है आपको बढ़ाना है, तो ये आपको मिलेगा। और इसके अलावा जो है नौ हज़ार रुपये इंसेंटिव प्राइस आपको इंसेंटिव मिला करेगा, जो कि सैनिटेशन वर्कर हैं म्यूनसिपैलिटी के अंतर्गत, अगली पच्चीस परसेंट कैटेगरी में ये लोग आते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। Option number A is the right one. Vikas Bharat Sankalp Yatra Haryana के अंतर्गत हुई, ये कितने दिनों के लिए हुई ये वाली यात्रा? देखिए विकास भारत संकल्प यात्रा जो है ये Haryana के गांव और शहरों को कनेक्ट करने की बात हुई। अगले पचास दिन तक जो है ये आई मीन इसको लेके जाने की बात करी गई। Haryana के जो मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर जी ने इसको तीस नवंबर को स्टार्ट किया था, थर्टी ऑफ नवंबर को स्टार्ट किया था। सो that Bharat संकल्प यात्रा जो है हर हर पर्सन को, हर नागरिक को उसमें नया जोश भरे, और इससे क्या होगा, बहुत सारे जो लोग हैं गांव के शहरों में इसमें स्वागत करेंगे और इसमें अपनी भागीदारी देंगे। सो that हर चीज़ को कनेक्ट किया जाएगा और हर चीज़ को वो जोड़ेंगे, लोगों से उनकी प्रॉब्लम्स पूछेंगे, जिससे हम भारत को ऊंची ऊंची ऊंचाइयों पे लेके जा सकते हैं। Option number D is the correct answer. Operation of a heater bus ये अनाउंस किया गया कौन से डिस्ट्रिक्ट ऑफ Haryana में? तो ये हिसार में घोषित किया गया। Option number one is the correct answer, option number one. और यहाँ पे छह बसेस ऐसी होंगी जहां पे ये ये हीटर बस का ये बात करी गई है, छह बसेस के अंतर्गत। Option number one is the right one. Haryana agriculture government ने यूज करने की बात करी है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, सो that ये क्रॉप्स की प्रोडक्शन और लॉस को असेस करेंगे। इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट कितनी देखने को आपको मिली है, तो वो है सात करोड़ रुपए देखने को मिली है। Option number B is the right one, option number B. Chief minister Haryana के उन्होंने अनाउंस किया है और यहाँ पे increase in the honorarium for members of city corporation, municipal council and committee, ये इंक्रीज जो है एप्लीकेबल कब से होगा? यहाँ पे जो जो एप्लीकेबल है ये अक्टूबर एक दो हज़ार तेईस से देखने को आपको मिलेगा। Option number A is the right one, option number A.
कमेटी बनाई गई <clears throat> railway networks को Haryana के अंतर्गत एक्सपैंड करने की, तो यहाँ पे कितने एल्डर डिपार्टमेंट्स जो हैं आपके बनाए गए, तो यहाँ पे सात सात लोगों को, जो सात बड़े विभागों को यहाँ पे शामिल किया गया, सात मेजर डिपार्टमेंट्स को यहाँ पे शामिल किया गया और रेलवे नेटवर्क को इंक्रीज करने की यहाँ पे बात करी गई। Option number B is the right one, option number B. कौन से जिले के अंतर्गत Haryana के यहाँ पे forest ration card portability plan यहाँ पे आपका बोला गया और रिकॉर्ड किया गया 44 lakh near portability transaction for migrant workers. कहने का मतलब ये है कि राशन कार्ड आप अपना यहाँ पे Haryana का ले सकते हैं और यहाँ पे 44 लाख लोगों ने किया है, क्योंकि बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर्स इधर से उधर, उधर से इधर जाते हैं। तो ये कौन से जिले के अंतर्गत यहाँ पे बात करी गई, तो ये आपका बात करी गई फरीदाबाद एंड हिसार के अंतर्गत। Option number one is the correct answer. Specially यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है आपकी पोर्टेबिलिटी देखने को मिली फरीदाबाद एंड हिसार। कौन से जिला Haryana के अंतर्गत यहाँ पे डिक्लेयर किया गया additional controlled area under the town and country planning department advisory? कौन से जिले के अंतर्गत डिक्लेयर किया गया additional controlled area under the town and country planning departments advisory? कौन से जिला में? तो that is in the Rohtak. Option number क्या बनेगा? Four is the correct answer, option number four. Very important point, clear. Option number four is the right one. और अगर हम बात करें यहाँ पे जो कलानौर है, कलानौर इन द रोहतक डिस्ट्रिक्ट, उनको डिक्लेयर किया गया additional controlled area under the town and country planning departments advisory. Option number D is the right one, option number D. कौन सा प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया सो that ये इंकरेज करेगा एंटरप्रेन्योरशिप एंड स्टार्टअप्स को among the students of academic institution in Haryana? यानी कि Haryana के अंतर्गत कौन से एकेडमी इंस्टीट्यूशन में वो एंटरप्रेन्योरशिप और स्टार्टअप को प्रमोट करने की बात करेगा, किस प्रोजेक्ट के अंतर्गत? That is the Ideathon Haryana 2023 के प्रोजेक्ट के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर क्या बनेगा? C is the correct one, option number C. Next question देखिए जी, ये स्टेटमेंट देखिए, आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। The first gardening expo Haryana के अंतर्गत ये गिगनाऊ विलेज, गिगनाऊ विलेज भिवानी के अंतर्गत जो है ये हेल्ड किया गया, ये बिल्कुल ऑप्शन आपका सही है। फार्मर्स यहाँ पे बेस्ट गार्डनिंग डिस्प्ले करेंगे और कैश अवार्ड जीतेंगे, ये भी बिल्कुल ऑप्शन आपका सही है। ये गिगानू जो है आपका गिगनाऊ विलेज जो है ये भिवानी में देखने को हमें मिलता है। यहाँ पे फार्मर्स अपनी गार्डनिंग को डिस्प्ले करेंगे और कैश अवार्ड जीतेंगे, ये दोनों पॉइंट आपके सही हैं। Option number C, both one and two is the correct one, both one and two. So guys ये थे आज के लेक्चर में क्वेश्चन हमारे haryana current affairs November महीने के, और अगले महीने के भी करंट अफेयर्स आएंगे, सो बने रहिए। और बाकी आपको पता है करंट अफेयर वीडियोस सारी मैं अपलोड कर रहा हूँ छः, छः जनवरी को पूरे महीने के, पूरे साल के, सॉरी पूरे साल के एक से एक जनवरी से लेके और 31 दिसंबर तक के पूरे करंट अफेयर जो हैं आपके अपलोड किए जाएंगे। और यहाँ पे 6 जनवरी का वेट कीजिए, पूरे नेशनल करंट अफेयर यहाँ पे अपलोड किए जाएंगे, उसमें आपको भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। बाकी आपको यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको मिलती रहेंगी। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मेरे से पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। और अगर आप हरियाणा पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या हरियाणा के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। हरियाणा पीसीएस का जो बैच है 5 जनवरी को स्टार्ट होने वाला है सुबह 8 बजे, और यहाँ पे बहुत बड़ा डिस्काउंट चल रहा है, न्यू ईयर सेल चल रही है और 2 तारीख तक की जो है वैलिड है। वीआईपी लाइव कूपन कोड लगा लेना और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को आपको मिलेगा। और बाकी सभी कोर्सेज के लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है, और StudyIQ ऐप और वेबसाइट के ऊपर जाके भी इन बैचेस को ले सकते हैं। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.